आज की क्लास में हम क्लास सिक्स के हिंदी बुक बसंत का चैप्टर सिक्सटीन van k marg में इसका प्रश्न उत्तर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, प्रथम सवैया में कवि ने राम सीता के किस प्रसंग का वर्णन किया है? तो इसको हम कैसे लिखेंगे, चलिए देखते हैं। प्रथम सवैया में कवि तुलसीदास ने राम सीता के वन गमन प्रसंग के अंतर्गत राम, लक्ष्मण और सीता को वनवास में जाते हुए मार्ग में होने वाली परेशानियों का हृदय स्पर्शी वर्णन किया है। अगला प्रश्न है, van k marg में सीता को होने वाली कठिनाइयों के बारे में लिखो। तो इसको कैसे लिखेंगे, चलिए देखते हैं। van k marg में जाते हुए सीता थोड़ी ही देर में थक गईं। उनके माथे से पसीना बहने लगा और होंठ सूख गए। van k marg में चलते चलते उनके पैरों में कांटे चुभने लगे और वह आराम की बात कहने लगी। अगला प्रश्न है, सीता की आतुरता देखकर राम की क्या प्रतिक्रिया होती है? तो इसको करते हैं। सीता की आतुरता को देखकर श्री राम व्याकुल हो उठते हैं। सीता की दशा उनसे देखी नहीं जाती। उनकी आंखों से भी आंसू बहने लगते हैं। वे पछताने लगते हैं कि उनके कारण सीता की यह अवस्था हुई है। अगला प्रश्न है, राम बैठकर देर तक कांटे क्यों निकालते रहे? तो इसको कैसे करेंगे, चलिए देखते हैं। राम से अपनी पत्नी की व्याकुलता देखी नहीं जा रही थी। सीता का प्यास के मारे बुरा हाल था और लक्ष्मण पानी की तलाश में गए हुए थे। जब तक लक्ष्मण लौटकर आते हैं तब तक वे सीता की व्याकुलता और कष्ट को कम करना चाहते थे, इसलिए राम बैठकर देर तक कांटे निकालते रहे। अगला प्रश्न है, सवैया के आधार पर बताओ कि दो कदम चलने के बाद सीता का ऐसा हाल क्यों हुआ? तो चलिए इसको करते हैं। सीता का जीवन राजमहलों की सुख सुविधाओं में बीता था। उसे कभी इस प्रकार के जीवन के बारे में पता भी न था। अतः वन के मार्ग पर चलने का उनका यह पहला अवसर था। इसलिए अभ्यस्त न होने के कारण सीता दो कदम चलने के बाद ही थक गईं। अगला प्रश्न है, धरी धीर दय का आशय क्या है? तो चलिए इसको करते हैं। प्रस्तुत पंक्ति का आशय धैर्य धारण करने से है। सीता वन मार्ग पर अग्रसर होते हुए राम का साथ देते हुए तकलीफों को सहते हुए मन ही मन स्वयं को धीरज बंधाकर बहुत ही धैर्य के साथ चल रही थी। अगला प्रश्न है, अपनी कल्पना से van k marg का वर्णन करो। तो इसको कैसे करेंगे, चलिए देखते हैं। वन का मार्ग बहुत ही दुर्गम था। चारों ओर घने और ऊंचे पेड़, कटीली झाड़ियाँ थी। रास्ता भी उबड़ खाबड़ था जिस पर चलना मुश्किल था। पानी और खाने पीने के लिए खोज करनी पड़ती थी। तेज धूप के कारण मार्ग भी गर्म हो गई थी जिस पर चलना अत्यंत कठिन था। वहाँ जंगली जानवरों से भी खतरा था। इस प्रकार वन का मार्ग असुरक्षित और अनेक कठिनाइयों से भरा था। तो आज की क्लास में इतना ही। फिर अगली क्लास में अगले चैप्टर के साथ मिलते हैं।
अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।